दूसरी तरह की समितियाँ होती हैं स्थायी समितियाँ। जैसा कि शब्द से स्पष्ट है, ये किसी खास उद्देश्य के लिए नहीं स्थापित की गई, ये परमानेंट कमेटी है। ये समितियाँ कुछ खास विभागों में स्थायी रूप से रहती हैं, जैसे गृह मंत्रालय है, उद्योग मंत्रालय है, कृषि मंत्रालय आदि आदि। इनका काम है अपने विभाग से संबंधित विधेयकों की जांच करना, उन पर रिपोर्ट देना। आज की तारीख में प्रवर समितियों की संख्या, ऐसी समितियों की संख्या 25 से ज़्यादा है, जिसमें लोकसभा में करीब 16 से ज़्यादा और राज्यसभा में 8। प्रत्येक समिति जो है वो एक या एक से अधिक विभागों के विधेयकों की जांच करती है और विधेयकों के कानून बनने तक के बीच में उसके पास इतना समय रहता है कि वह गहन तरीके से इन विधेयकों का अध्ययन कर लेती है, अच्छाई बुराइयों को समझ लेती है, विभिन्न पहलुओं को जोड़ती है और जो भी इसकी अवगुण हैं उसको हटाने का प्रयास करती है। ऐसा करते हुए ये समितियां ये सुनिश्चित करती हैं कि जो भी विधेयक कानून बनने की राह पर है वह कानून बनने से पहले अच्छी तरह से ठोक पीट लिया जाए, सुनिश्चित किया जाए कि ऐसा कानून ना हो बने जिसे या तो बाद में वापस लेना पड़े और या जिसमें कुछ इस तरह की मूलभूत त्रुटियां हो जाएं जिससे सरकार की छीछालेदर हो। दोनों ही स्थिति में सरकार पर अविश्वास व्यक्त किया जा सकता है और यदि यह पारित हुआ तो सरकार भंग भी हो सकती है। इसलिए स्थायी समितियों की भूमिका अपने अपने विभाग से जुड़े विधेयकों को लेकर अति महत्वपूर्ण है। इसके अलावा चार और स्थायी समितियां होती हैं। एक होती है कमेटी ऑन रूल्स, नियम समिति, जो संसद के नियमों के पालन परिपालन को लेकर उस पर नज़र रखती है। दूसरा है विशेषाधिकार समिति यानी प्रिविलेज कमेटी। तीसरा कार्य मंत्रण समिति, बिजनेस एडवाइजरी कमेटी, और चौथा है आश्वासन समिति। आश्वासन समिति अर्थात आश्वासन जो दे, एश्योरेंस। ये जो समितियों के नाम लिए मैंने, इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है विशेषाधिकार समिति, प्रिविलेज समिति और आश्वासन समिति। विशेषाधिकार समिति सदन के विशेषाधिकारों को भंग किए जाने की शिकायतों पर विचार करती है।
आश्वासन समिति इस बात की जांच करती है कि मंत्रियों द्वारा जो आश्वासन दिए जाते हैं जब तब सदन के अंदर, वे आश्वासन पूरे किए जा रहे हैं कि नहीं, या केवल आश्वासन केवल कागज में रह गया है और पीछे की बात भूलते जा रहे हैं, आगे नई नई बातें कर रहे हैं। तो इस प्रकार आश्वासन समिति एक तरह मंत्रियों के आश्वासनों पर वॉच डॉग का काम करती है, पैनी नज़र रखती है, सुनिश्चित कराती है कि मंत्रियों के द्वारा दिए गए आश्वासन वे पूरे करें। तीसरा है संयुक्त संसदीय समिति। संयुक्त संसदीय समिति ऐसी समिति जिसमें लोकसभा राज्यसभा दोनों के सदस्य रहते हैं। इसमें अनियमितताओं को, भ्रष्टाचार के मामलों को और कुछ अन्य बहुत गहन मामले हों तो इसकी जांच पड़ताल के लिए समिति बनती है। बहुत महत्वपूर्ण समितियां होती हैं <clears throat> और किसी खास उद्देश्य से बनाई जाती हैं और इसमें जो सदस्य होते हैं <clears throat> ये जिस विषय को लेकर समिति बनाई गई उस विषय में पारंगत माने जाते हैं, गहरी पैठ उनकी मानी जाती है। इस प्रकार हम देखते हैं कि संसदीय समितियां चूँकि छोटी समितियां होती हैं, कम सदस्यों की होती हैं, इसलिए ये विभिन्न विषयों पर ज़्यादा अच्छी तरह जांच कर लेती हैं, ज़्यादा तेज़ी से जांच कर लेती हैं, ज़्यादा गहराई से जांच कर लेती हैं, व्यर्थ में समय बर्बाद नहीं होता और सदन का समय बचता है। ये सब पांच बिंदु होते हैं स्थायी समितियों, ये समितियों के रहने से। समय बचा और सरकारी और गैर सरकारी संशोधनों में ये सुझाव भी देती हैं, विधेयकों में संशोधन का सुझाव भी देती हैं। दोनों तरह के विधेयक जो आते हैं तो उसमें यदि किसी बदलाव की अपेक्षा है समिति को तो इस बात को सामने रख देती है संशोधन करने के लिए। इस प्रकार सदन जो है वह मूलतः समितियों के माध्यम से अपनी दिनचर्या रखता है, समितियों के माध्यम से कार्यपालिका पर नज़र रखता है। और कैसे नज़र रखता है और कैसे कार्यपालिका को बांध के रखता है? प्रश्न पूछकर, पूरक प्रश्न पूछकर, सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस, काम रोको प्रस्ताव द्वारा, वित्तीय नियंत्रण के जरिए, नीति निंदा संबंधी कटौती, किफ़ायत की कटौती। यदि किफ़ायत की कटौती का सुझाव कटौती समिति देने में सफल हो गई और उसने साबित कर दिया कि सरकार के द्वारा इस मद्दे पर, इस मद पर ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा किया गया और इस खर्च को यहाँ बचाया जा सकता था, तो वो तो सरकार की फजीहत है।
इसलिए सरकार भी बहुत कोशिश करती है कि वह फिजूल खर्ची ना करे, स्वयं किफ़ायती रहे। उसके बाद सांकेतिक कटौती, विधेयकों की स्वीकृति या अनस्वीकृति, अविश्वास प्रस्ताव और निंदा प्रस्ताव। इन 10-12 तरीकों से संसद जो है वो कार्यपालिका पर नियंत्रण रखती है। और इसके अलावा कुछ और अन्य उदाहरण भी हैं जो समितियों के माध्यम से नियंत्रण का काम करते हैं कार्यपालिका पर, ये मैं पहले बता चुका हूँ। कुल मिला के कहने का उद्देश्य ये है कि ये सुनिश्चित किया है हमारे संविधान निर्माताओं ने कि कार्यपालिका जो है वो विधायिका के नीचे रहे। विधायिका जनप्रतिनिधियों की बनी है और कार्यपालिका जो है वो स्थायी कर्मचारियों की है और मंत्रिपरिषद की है। मंत्रिपरिषद में लोग जनता से चुने हुए हैं तो जनता के प्रति उत्तरदायी और थोड़ा दाएं बाएं ना हो, इसलिए ये सब तरीके इन पर लगाम रखने के लिए जिसका जिक्र हम बार बार कर रहे हैं। तो इस प्रकार हमने इस अध्याय में अभी तक ये समझ लिया कि विधायिका कितनी शक्तिशाली है। अब हम आते हैं एक और बिंदु पर। कार्यपालिका पर तो नियंत्रण करना इसको आ गया। कार्यपालिका पर नियंत्रण करने के बहुत सारे औजार इसके सामने हैं, बहुत सारे तरीके अख्तियार किए हैं, संवैधानिक प्रावधान बहुत से हैं, लेकिन अपने पर नियंत्रण है कि नहीं? संसद कहीं स्वयं तानाशाह तो नहीं बन गई, ऑटोक्रेटिक तो नहीं हो रही है, संसद कहीं उच्च श्रृंखल तो नहीं हो रही है? तो संसद अपने को स्वयं को कैसे नियंत्रित करती है, इसे भी थोड़ा समझना होगा। कुछ प्रावधान हैं जिसमें संसद को भी नियंत्रित किया गया है, पर कौन करे? संसद तो सर्वोच्च है। संसद जो है वो बहस का मंच है और बहस के जरिए संसद अपनी सभी जरूरती काम को अंजाम देते हैं। वाद विवाद होता है। आप देखिए, एक वीडियो यहाँ दिख रहा है जिसमें किसी एक मुद्दे को लेकर बहस चल रही है। बहुत संक्षिप्त में एक मिनट का ये वीडियो है जिसमें हम बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहस कैसे होती है, उसका उत्तर कैसे होता है। ये सार्थक और अनुशासित ढंग से होना जरूरी है। दुर्भाग्य से ऐसी प्रवृत्ति संसद के अंदर बढ़ती जा रही है जिसमें अनुशासनहीनता दिखाई दे रही है। शांतिपूर्वक कार्य होने में अब दिक्कतें आ रही हैं। विरोधी दल और सत्ता दल दोनों के बीच में टकराव मुद्दों से ज़्यादा व्यक्तिगत टकराव की ओर बढ़ रहा है।
ये ज़रूरी है कि अनुशासन हो, सार्थक बहस हो, ताकि संसद की जो कार्रवाई है वो आसानी से चले, संसद की गरिमा बनी रहे। विदेशी संसदों में कई दृश्य देखने को आए हैं जब सांसदों ने माइक तोड़ दिए, कुर्सियाँ उठा के विरोधी दल पर फेंकी हैं। दुनिया में इसकी छेछा लेदर होती है। भारत के संविधान में ऐसे प्रावधान किए गए हैं ये सुनिश्चित करने के लिए कि इस तरह का व्यवहार ना हो, गरिमा बनी रहे। खुद संविधान में संसद की कार्रवाई को सुचारू रूप से चलाने के लिए कई प्रावधान किए गए हैं। सदन का अध्यक्ष विधायिका की कार्रवाई के मामले में सर्वोच्च अधिकारी है, ये पहले आप जान लें। सदन का अध्यक्ष सर्वोच्च अधिकारी विधायिका के मामले में। समाप्त। सदन अपने पर नियंत्रण रखे, सर्वोच्च संस्था होने के नाते ऑटोक्रेटिक होने की जो प्रवृत्ति है, तानाशाही होने की प्रवृत्ति, उस पर नियंत्रण रखने के लिए जो प्रावधान है उसमें दूसरा प्रावधान है कि अध्यक्ष जो है वह सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करता है। अध्यक्ष द्वारा सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करना। आपने शायद दल बदल विधेयक कानून के बारे में सुना होगा, और दल बदल विधेयक कानून जो है वो क्यों बनाया गया, इसके पीछे जो पृष्ठभूमि थी वो कुछ इस ढंग की थी कि बहुत से सदस्य चुनाव जीतने के बाद जिस एक दल से चुनाव जीते उसे छोड़कर वह दूसरे दल में चले जाते थे सत्ता के लोभ में। और जब ऐसा दल बदलते हैं तो बहुमत तो प्रभावित होता है। दूसरे शब्दों में सरकार अस्थायी रहती है। सरकार का भविष्य इन दल बदलुओं के दल बदलने के प्रक्रिया पर निर्भर हो जाता है। हर सदस्य किसी न किसी दल के दल के टिकट पर चुने जाते हैं, निर्दलियों को छोड़कर। निर्दलियों को छोड़कर बाकी जितने सदस्य हैं वो सब किसी न किसी टिकट पर रहते हैं, किसी न किसी दल के रहते हैं। यदि चुने जाने के बाद वो अपनी पार्टी छोड़ना चाहे तो क्या होगा? दूसरे शब्दों में संसद में पाँच सौ सदस्य हैं, उसमें 300 सदस्य एक दल के जीत के आए और इस प्रकार उसको बहुमत मिला, उसकी सरकार बनी।
सरकार में कितने लोगों को मंत्री बनाया जाएगा? ज़्यादा से ज़्यादा पचास, पचपन। जो लोग मंत्री नहीं बनाए जाते, कई बार वे नाखुश हो जाते हैं, असंतुष्ट हो जाते हैं, आदि आदि। और ऐसी स्थिति में वे मौका देखते हैं कि दल बदलें और बदलते हुए कुछ ऐसी शर्तें नए दल के सामने रखें जिसमें उन्हें मंत्री बनाया जाए। और भी बहुत सी बातें रहती हैं। दल बदल के कुछ कारण रहते हैं जो भ्रष्टाचार के दायरे में आते हैं। उचित नहीं माना जाता दल बदलना। स्वतंत्रता के बाद काफ़ी समय तक ये समस्या बनी रही। हरियाणा में तो एक दौर ऐसा आया था जब वहाँ की विधानसभा में एक दल को बहुमत मिला, उसकी सरकार बनी। अगले दिन सुबह उस सत्ताधारी दल के कुछ लोग जो असंतुष्ट थे वो दूसरे दल में चले गए, अब उसकी सरकार बनी। फिर दूसरी सरकार में भी जो दल था उसके असंतुष्ट लोग फिर तीसरी सरकार बनाने में जुड़ गए, आदि आदि। तो ये समस्या बहुत जब गहरा गई तो अंततः दलों में इस बात को लेके कुछ सहमति बनी कि भाई ये लोकतंत्र के लिए खतरा है, स्थायी सरकार देने में बहुत बड़ी बाधा है, आर्थिक स्थिति भी देश की अर्थव्यवस्था पर भी इसका प्रभाव पड़ता है और बदनामी अलग। तो निर्वाचित विधायक या संसद को दल बदलने से कैसे रोका जाए, इस पर काफ़ी विचार विमर्श हुआ और उसके तहत सन 1985 में पहला बावनवा संशोधन आया इस संबंध में, फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट। सदन का अध्यक्ष दल बदल से संबंधित विवादों पर अंतिम निर्णय लेगा। दल बदल निरोधक कानून वह कहलाया जो 1985 में लागू हुआ, बावनवा संशोधन। इसके बाद इक्यावनवा इक्यानवेवा संशोधन भी हुआ। इक्यानवेवा संशोधन जो था वह बावनवें संशोधन में कुछ सुधार था। सुधार इस दृष्टि से कि दल बदल निरोधक कानून में यह स्पष्ट कर दिया गया अमेंडमेंट में नाइन्टी फर्स्ट में कि सदन का अध्यक्ष जो है वह दल बदल से संबंधित विवादों पर अंतिम निर्णय लेगा। अर्थात अध्यक्ष पर यह जिम्मेदारी दे दी गई कि किसी व्यक्ति ने, किसी सदस्य ने वास्तव में दल बदला है तो तथा तदनुसार वह सूचित करे दलों को और कार्रवाई करे।
यदि यह सिद्ध हो जाए कि किसी सदस्य ने दल बदल किया है सिद्ध होने पर तो उसकी सदन से सदस्यता समाप्त हो जाती है। इसके अतिरिक्त ऐसे दल बदलू को किसी राजनीतिक पद, चाहे मंत्री पद हो या आदि, इसके लिए अयोग्य घोषित। तो इस प्रकार प्रावधान करके ये कोशिश की गई कि सरकार की को अस्थाई बनाने में, अस्थाई करने में कुछ सांसद दल बदल की प्रक्रिया से खेलते हैं, खिलवाड़ करते हैं तो ऐसी स्थिति में उन पर कार्रवाई हो और उस कार्रवाई के तहत अध्यक्ष को ये शक्ति दी गई। एक परिवर्तन इसमें यह आया इस प्रावधान के तहत कि जो दल का जो नेता है वह बहुत शक्तिशाली हो गया, क्योंकि यदि वह कह दे कि इसने दल बदला है तो निश्चित रूप से कार्रवाई संभव है। तो दल बदल कानून में दल के नेता को ने को और मजबूत बनाने का एक तरीके से प्रावधान हो गया। यदि कोई सदस्य अपने दल के आदेश के बावजूद सदन में उपस्थित न हो, किसी खास स्थितियों में कई बार दलों के नेता अपने सभी सदस्यों को आदेश देते हैं उपस्थित रहने का, यदि ऐसा ना करे या दल के निर्देश के विपरीत मतदान करे अथवा स्वेच्छा से त्यागपत्र दे दे तो उसे दल बदलू कहते हैं। यही दल बदल है। गत 20 वर्षों का अनुभव बताता है कि दल बदल निरोधक कानून जो है वो दल बदल को उस हद तक रोकने में सफल नहीं हुआ है। इसमें और सुधार की गुंजाइश है। उल्टा इस दल बदल कानून ने ये तो सुनिश्चित नहीं किया कि लोग दल ना बदल रहे हों, पर यह सुनिश्चित कर दिया कि दल के नेता जो हैं वो और ज़्यादा तक ताकतवर हो गए, शक्तिशाली हो गए, जो लोकतांत्रिक प्रक्रिया में गलत है। इससे किसी दल के प्रधान नेता और अध्यक्षों को विधायिका के सदस्यों के विरुद्ध एक तरीके से अतिरिक्त शक्तियां मिल गई हैं और दल बदल की जो समस्या है वह मोटी मोटी जस की तस रही। सब कुछ अब इनके दया पर निर्भर हो गया है। ये जैसा अध्यक्ष या दल के नेता जैसा विचार रखें तो उसके अनुसार ये माना जाएगा कि किसी ने दल बदला कि नहीं बदला, जो आ, उचित नहीं है। तो निष्कर्ष क्या? संसदीय लोकतंत्र, इसमें जनता की इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करने वाली जो विधायिका है, संसदीय लोकतंत्र में जनता की इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करने वाली विधायिका वो बहुत शक्तिशाली है।
जो पूरा अध्याय हमने पढ़ा है उसमें एक बात साफ हो गई कि सर्वशक्तिमान संस्था विधायिका है भारत की राजनीतिक व्यवस्था में, संसदीय व्यवस्था में, और साथ ही उत्तरदायी भी है, अपने स्वयं को नियंत्रित भी रखती है। और यही बात जो है वह संसदीय लोकतांत्रिक प्रक्रिया या संसदीय लोकतांत्रिक शक्ति का आधार है। इस प्रकार ये अध्याय यहाँ पर आ, समाप्त होता है और हमने सरकार के दूसरे अंग के बारे में विस्तार से अब समझ लिया है, कार्यपालिका के बाद विधायिका। इस अध्याय के समाप्त होने पर कुछ प्रश्न आपको देना आवश्यक है जो इस अध्याय के कंटेंट को समग्र रूप से लेते हुए बनाए गए हैं। तो पहला प्रश्न, संविधान की जब हम पुस्तक पढ़ते हैं तो राजनीति शास्त्र के विद्यार्थी के नाते थोड़ा सा सामान्य ज्ञान भी जरूरी है, ताकि हमारा जो समझ का आधार है वो मजबूत हो और जो दिन प्रतिदिन जो राजनीतिक गतिविधियां हो रही हैं उससे हम वाकिफ हों। आप लोग आए दिन CBI, enforcement directorate, ED, election commission, CAG, ये सब नाम सुनते हैं, पेपर में जब तब आते रहता है और लगता भी है कि शायद ये सब डिपार्टमेंट बड़े पावरफुल हैं, बड़े शक्तिशाली हैं। आपने ये भी सुना होगा कि इलेक्शन कमिश्नर, मुख्य चुनाव आयुक्त से बड़े-बड़े नेता भी डरते हैं, लेकिन साथ ही आपने ये भी सुना होगा कि सीबीआई को किसी ने, बल्कि सुप्रीम कोर्ट ने पिंजरे में कैद तोता कह दिया था। ये अंतर क्यों है समझ में? एक ओर बहुत शक्तिशाली संस्थाओं के रूप में इसे देखा जाता है और दूसरी ओर पिंजरे में कैद संस्था के रूप में सुप्रीम कोर्ट का बयान आता है। इसे समझने के लिए थोड़ा हम थोड़ी सी गहराई में जाएं। ये जो संस्थाएं हैं ये दो तरीके की, संवैधानिक और गैर संवैधानिक। संवैधानिक संस्थाएं वो हैं जिनका उल्लेख संविधान में है, जिनके अस्तित्व के लिए संविधान में की ओर देखना पड़ता है। भले इसका गठन बाद में किया हो, पर प्रक्रिया जो है वो संविधान से शुरू होती है। खास बात यह है कि ऐसे निकायों पर सरकार की मन मर्जी नहीं चल पाती, क्योंकि ये संवैधानिक उपबंध है और संविधान के द्वारा इनके अस्तित्व वजूद को स्वीकार किया गया है, किसी सरकार, किसी दल, किसी मंत्री के आधार पर नहीं।
जबकि गैर संवैधानिक संस्था कौन सी है? वो है जिसमें सरकार या कार्यपालिका ने आवश्यकता आवश्यकता अनुसार गठित किया हो, और जब ऐसा होता है तो उसका सदुपयोग भी होता है, उसका दुरुपयोग भी होता है, क्योंकि वह सरकार के द्वारा गठित और ऐसी स्थिति में वह संस्था हमेशा सरकार की ओर देखती रहती है आदेशों के लिए, निर्णय के लिए आदि आदि। इलेक्शन कमीशन की यदि हम बात करें तो अनुच्छेद 324 के तहत ये संवैधानिक निकाय है, इसलिए बहुत शक्तिशाली है। इसकी जो शक्तियाँ हैं ये संविधान प्रदत्त हैं और शक्तियों में बदलाव केवल संवैधानिक संशोधन से ही किया जा सकता है। मंत्रिपरिषद अपने बल पर स्वयं बदलाव नहीं कर सकती। दूसरा, केंद्रीय सूचना आयोग, ये गैर गैर संवैधानिक है, सूचना के अधिकार के लिए है। इसका जो गठन किया गया है वह सूचना के अधिकार के दायरे को बढ़ाने के लिए, शक्तिशाली बनाने के लिए किया गया है। लेकिन चूँकि ये संवैधानिक नहीं है, इसलिए सरकार के नियंत्रण में है, उतनी स्वायत्त नहीं है, इसलिए शक्तिशाली नहीं है, क्योंकि इसकी शक्ति जो है वो सरकार से आती है और सरकार से आई हुई शक्ति सरकार जब चाहे उसे छीन सकती है। संवैधानिक निकायों की यदि हम बात करें तो और कौन-कौन से हैं, जैसे attorney general, controller and auditor general, advocate general, वित्त आयोग, निर्वाचन आयोग, केंद्रीय वित्त आयोग, UPSC, PSC, election commission, SC ST commission, ये कुछ ऐसे बहुत महत्वपूर्ण निकाय हैं जो सरकार द्वारा प्रदत्त नहीं है। इनकी शक्तियाँ, इनकी शक्ति संविधान से आती है। ये संवैधानिक निकाय हैं और इसीलिए हमें इनकी ताकत में अन्य निकायों की तुलना में अंतर साफ दिखाई देता है। अब संवैधानिक कौन से नहीं है, जैसे CBI, enforcement directorate, chief vigilance commissioner, NITI Aayog, Lokpal, ये गैर संवैधानिक है, सरकार के मातहत काम करती है, इसीलिए सरकार के इशारों पर रहती है और इसीलिए इनका व्यवहार कई बार ऐसा हो जाता है जिसे लेकर सुप्रीम कोर्ट ने वही बात कही जो मैंने पूर्व में बताई, एक पिंजरे में बंद तोता जिसे कोई स्वतंत्रता नहीं है। सीएजी, कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, भारत के चार रक्षकों में एक इतना महत्वपूर्ण संस्था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार। वो चार संस्थाओं का ज़िक्र जो वो करते हैं, उसमें पहला सुप्रीम कोर्ट, दूसरा इलेक्शन कमीशन, तीसरा यूपीएससी और चौथा सीएजी। मान लीजिए, समझ जाना चाहिए कि ये जो सीएजी होता है वो पूरे भारत का ऑडिटर है। ऑडिट करने की ताकत सरकार के किसी भी खर्च को इसमें रहती है। चाहे भारत सरकार का व्यय हो या राज्य सरकार का व्यय हो, वह सभी की जाँच कर सकता है। आय व्यय के स्रोतों की जाँच, आय व्यय की विस्तृत जाँच का पूरा अधिकार सीएजी को रहता है। और जब यह जाँच करता है तो जाँच के बाद यह रिपोर्ट बनाकर राष्ट्रपति को ही देता है। प्रतिवेदन हमेशा राष्ट्रपति को ही सौंपता है, जिस पर चर्चा होती है और अगले वर्ष के बजट में ज़रूरत के अनुसार इसमें सुधार किया जाता है, उस संस्था के खर्च पे, आय पर, व्यय पर। महत्वपूर्ण बात यह है कि ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से यह पद लिया गया है। वैसे तो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से हमने कुछ अन्य चीज़ें भी ली हैं, ये पद भी लिया है, लेकिन उसमें अंतर यह है कि भारत में वह खर्च हो जाने के बाद जाँच करता है और इसलिए कोई बाध्यकारी प्रतिफल नहीं मिलता। खर्च हो गया, उसके बाद खर्च कितना नाजायज था, कितना जायज़ था, कितना उचित था, अनुचित था, इस पर विवेचन करने का काम सीएजी करता है। खर्च के पहले इसका कोई नियंत्रण नहीं रहता। परिणाम, कोई बाध्यकारी परिणाम इसका नहीं दिखता, जबकि ब्रिटेन में सरकार को पैसा सीएजी से मांगना पड़ता है और मांगने के समय उसे जस्टिफाई करना पड़ता है कि आखिर उसे इतना पैसा क्यों चाहिए। तो सीएजी का पूरा नियंत्रण रहता है वित्तीय मामलों में इंग्लैंड। भारत में स्थिति थोड़ी अलग है। सीएजी और अटॉर्नी जनरल, ये दो ही ऐसे पद हैं जिनके प्रमुख को संसद की किसी भी सदन की कार्रवाई में भाग लेने की अनुमति है। संसद की कार्रवाई में सांसदों के अलावा और कोई भाग नहीं ले सकता। उन सांसदों में कार्यपालिका से जुड़े हुए लोग भी हैं, जैसे प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल आदि। लेकिन इसके अलावा, सांसदों के अलावा यदि किसी अन्य को अधिकार है सदन की बहस में भाग लेने का, तो वह है सीएजी और अटॉर्नी जनरल। सांसदों की तरह ही भाग ले सकते हैं। हाँ, वोट देने का अधिकार नहीं है।
मतदान करने का अधिकार नहीं, क्योंकि ये लोग जनता के प्रतिनिधि नहीं है। जो स्थिति यहाँ केंद्र में है एडवोकेट जनरल, अटॉर्नी जनरल की, वही राज्य में है एडवोकेट जनरल की। विधानसभा में भाग लेने का अधिकार है, मतदान का नहीं। अटॉर्नी जनरल को हिंदी में हम कह सकते हैं सर्वोच्च विधि अधिकारी। कानून से संबंधित ये अपनी राय देता है। आर्टिकल अनुच्छेद 76 के अनुसार राष्ट्रपति जो है वह सुप्रीम कोर्ट के जज के स्तर को किसी अधिवक्ता को भारत का महान्यायवादी नियुक्त करता है। ये नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है और विधि से जुड़े हुए लोगों की होती है। सीएजी की तरह यह भी संवैधानिक पद है, परंतु शक्तियां नहीं, क्योंकि सीएजी को पांच साल से पहले हटाया नहीं जा सकता, परंतु एजी को कभी भी हटाया जा सकता है। परंतु संसदीय विशेषाधिकार और कार्रवाई में भाग लेने का अधिकार दोनों को समान है। हाँ, जैसा मैंने बताया, मताधिकार दोनों को नहीं है। लोकसभा अध्यक्ष बनाम राज्यसभा सभापति, इसमें थोड़ा सा अंतर देखें। सभापति जो है राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, क्योंकि वह पदेन उपराष्ट्रपति है। सभापति के पास धन विधेयक को प्रमाणित करने की शक्ति नहीं है, जो केवल लोकसभा के अध्यक्ष के पास है। संयुक्त अधिवेशन जब भी होगा तो उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? लोकसभा के अध्यक्ष करेंगे, सभापति नहीं। चौथा, सभापति को पदच्युत कर उस बिंदु पर यदि मतदान हो तो वह वोट नहीं दे सकता, जबकि लोकसभा अध्यक्ष पहली बार वोट दे सकता है, लेकिन 50-50 में भले ही नहीं दे सकता। विधायिका और कार्यपालिका दोनों में अंतर बताएं। किस प्रकार विधायिका कार्यपालिका को नियंत्रित करती है, यह भी स्पष्ट करें। विधायिका और कार्यपालिका में अंतर बताएं और किस प्रकार विधायिका कार्यपालिका को नियंत्रित करती है, यह स्पष्ट करें।
दूसरा प्रश्न, लोकसभा और राज्यसभा दोनों की तुलना करें, दोनों का तुलनात्मक अध्ययन, और ऐसा करते हुए दोनों सभाओं की, दोनों सदन की तीन तीन विशेषताएँ भी बताएँ। अर्थात इस प्रश्न में दो प्रश्न हैं, पहले तो तुलना करना है और उसके बाद आपको दोनों सदनों की तीन तीन विशेषताएँ बताना है। तीसरा, लोकसभा राज्यसभा से ज़्यादा शक्तिशाली है, इस कथन पर बिंदुवार स्पष्टीकरण दें। लोकसभा राज्यसभा से ज़्यादा शक्तिशाली है, इस कथन पर बिंदुवार स्पष्टीकरण दें। चौथा प्रश्न, व्यवस्थापिका या विधायिका अपने पर स्वयं पर कैसे नियंत्रित, नियंत्रण रखता है, इसको संक्षिप्त में लिखें। विधायिका अपने स्वयं पर कैसे नियंत्रण रखता है, इसे स्पष्ट करें। और अंतिम प्रश्न, राज्यपाल विधायिका का अंग है, इसे साबित करने, अपने लेख के माध्यम से साबित करें। राज्यपाल विधायिका का अंग है, इसे साबित करने की कोशिश करें। इस प्रकार ये पाँच प्रश्नों की श्रृंखला आपके विधायिका के, केंद्रीय विधायिका और राज्य की विधायिका दोनों को लेते हुए बनाई गई है। इसका उत्तर देने का प्रयास करें। एक प्रश्न यह आता है, हमें संसद क्यों चाहिए? और यदि इसका उत्तर जानना है तो संसद के कार्यों को जानना होगा। संसद में जो बहस, बहिर्गमन, विरोध, प्रदर्शन, सर्वसम्मति, सरोकार, इसका जो राजनीतिक प्रक्रियाएँ जो हैं उसको समझना होगा। और संसद वास्तव में प्रतिनिधित्व लोकतंत्र का आधार है, इसलिए भी हमें संसद चाहिए। संसद की आवश्यकता इसलिए भी है क्योंकि वह प्रतिनिधित्व लोकतंत्र का आधार।